Web address.
जैसे किसी जगह जाने के लिए एड्रेस की ज़रूरत होती है, उसी तरह किसी वेबसाइट को खोलने के लिए भी एक एड्रेस की ज़रूरत होती है, जिसे हम वेब एड्रेस या यूआरएल कहते हैं। यूआरएल का मतलब है यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। किसी भी यूआरएल में हम ये बताते हैं कि वेबसाइट किस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में है। यानी कि वेब एड्रेस से मुराद वो एड्रेस है जिसकी मदद से हम वेबसाइट पर जाते हैं या वेबसाइट खोलते हैं। इंटरनेट पर हर साइट का एड्रेस मुख्तलिफ होता है।
आमतौर पर यूआरएल के दो हिस्से होते हैं। हम H T T P colon front slash front slash W W W dot V U dot E D U dot P K को डिस्कस करते हैं।
पहला हिस्सा H T T P colon front slash front slash दूसरा हिस्सा W W W dot V U dot E D U dot P K.
पहला हिस्सा प्रोटोकॉल के बारे में बताता है कि ये वेबसाइट किस प्रोटोकॉल को यूज़ करते हुए ओपन होगी।
आइए अब हम इंटरनेट में इस्तेमाल होने वाले प्रोटोकॉल को समझते हैं। पहले हम प्रोटोकॉल को डिफाइन करते हैं।
एक कंप्यूटर से जब कोई इंफॉर्मेशन दूसरे कंप्यूटर पर एक्सचेंज होती है तो वो कुछ ख़ास रूल्स के तहत होती है। इन सेट रूल्स को प्रोटोकॉल कहते हैं।
इंटरनेट में मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोटोकॉल इस्तेमाल होते हैं, जैसे F T P, T C P, I P, H T T P, H T T P S वगैरह। पहले हम एच टी टी पी को समझते हैं।
एच टी टी पी दरअसल हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल का मुखफ़्फ़फ़ है। ये वेब सर्वर से वेब पेजेस को ट्रांसफ़र करने का प्रोटोकॉल है।
एच टी टी पी का बुनियादी मकसद इन वेब पेजेस को ब्राउज़र में दिखाना है जिनमें हाइपरलिंक बने होते हैं।
जब हम किसी ब्राउज़र में कोई यूआरएल टाइप करते हैं तो इसके शुरू में एच टी टी पी लिखा जाता है। इसका मतलब ये है कि वेब सर्वर से वेब पेजेस को ट्रांसफ़र करो जिनमें हाइपरटेक्स्ट, हाइपरमीडिया लिंक्स वगैरह हों।
एच टी टी पी एस से मुराद हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल सिक्योर है, जिसका बुनियादी मकसद वेब सर्वर से वेब पेजेस को ट्रांसफ़र करने के साथ साथ वेबसाइट की ऑथेंटिकेशन भी है, ताकि इंटरनेट के ज़रिए दो कंप्यूटर्स के दरमियान एक महफूज कम्युनिकेशन हो।
FTP file transfer protocol का मुखफ़्फ़फ़ है। इस प्रोटोकॉल को इस्तेमाल करके हम फाइल्स को सर्वर से एक्सेस कर सकते हैं।
जिस तरह HTTP की मदद से वेब सर्वर से वेब पेजेस को ट्रांसफ़र किया जाता है, इसी तरह FTP protocol की मदद से FTP server से फाइल को ट्रांसफ़र किया जाता है।
FTP server internet पर ऐसे कंप्यूटर्स होते हैं जिनमें मुख्तलिफ़ किस्म की फाइल्स को स्टोर किया जाता है।
ये सर्वर्स मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स जैसे कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ वगैरह मेंटेन करते हैं।
FTP servers में कुछ फाइल्स ऐसी भी होती हैं जिनको कॉपी करने के लिए पहले उनका खुफिया कोड बताना होता है।
आप FTP server से मुख्तलिफ किस्म की फ़ाइल्स को कॉपी कर सकते हैं। मसलन टेक्स्ट फाइल के ज़रिए आप अखबार, मैगज़ीन और डॉक्यूमेंट्स वगैरह कॉपी कर सकते हैं।
दूसरा हिस्सा आईपी एड्रेस या डोमेन नेम होता है। डोमेन क्या होती है? डोमेन दरअसल कंप्यूटर्स का ग्रुप होता है जिसमें कंप्यूटर्स एक दूसरे से इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं और डोमेन नेम भी आपके नाम जैसा ही किसी साइट का नाम है। जैसे आप लोगों को उनके नाम से बुलाते हैं, ऐसे ही हम साइट को उनके नाम से ओपन करते हैं। आईपी एड्रेस को अगर हम डेली लाइफ में देखें तो ये भी फ़ोन नंबर के जैसा ही एक नंबर है। यानी जैसे एक फ़ोन नंबर किसी दूसरे पर्सन का नहीं हो सकता, ऐसे ही इंटरनेट पर हर कंप्यूटर का आईपी एड्रेस फ़र्क होता है।
आईपी एड्रेस कुछ इस तरह का होता है 203.215.176.42।
नंबर्स को याद करना मुश्किल होता है। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम होस्ट मास्किंग कर लेते हैं।
यहाँ हम होस्ट मास्किंग को अंडरस्टैंड करने के लिए मोबाइल फ़ोन की एग्जांपल लेते हैं। जैसे हम किसी के नंबर के साथ नेम सेट कर देते हैं, जैसे 0123 123 4567 के साथ अली लिख लिया।
अब आपको नंबर याद करने की ज़रूरत नहीं। आप मोबाइल की एड्रेस बुक से अली नेम निकाल कर नंबर डायल कर सकते हैं।
ऐसे ही बजाय इसके कि सारा आईपी एड्रेस याद किया जाए, हम इस आईपी एड्रेस की होस्ट मास्किंग कर लेते हैं और वर्चुअल यूनिवर्सिटी के आईपी एड्रेस की बजाय सिर्फ होस्ट नेम यानी www.vu.edu.pk याद कर लेते हैं, जो कि हमारे लिए याद करने में आसान होता है।
डोमेन नेम में www है, जो कि वर्ल्ड वाइड वेब का मुखफ़्फ़ है। इसके बाद इस वेबसाइट को बनाने वाले के बारे में इंफॉर्मेशन होती है।
जैसे डॉट वी यू यानी ये वेबसाइट वर्चुअल यूनिवर्सिटी ने डिज़ाइन की है। इसके अलावा डोमेन नेम्स में बीबीसी, सीएनएन और याहू वगैरह होते हैं।
डोमेन नेम में वो हिस्सा जिसमें तीन लेटर्स लिखे होते हैं वो डोमेन की स्पेसिफिकेशन के बारे में बताते हैं, जैसे डॉट ओ आर जी एक ऑर्गेनाइजेशन को जाहिर करता है, डॉट ई डी यू एक तालीमी इदारे को और डॉट कॉम एक कमर्शियल इदारे को जाहिर करता है।
बाज़ डोमेन नेम्स के आखिर में दो लेटर्स की एब्रीविएशन भी होती है। ये किसी मुल्क का कंट्री कोड होता है, जैसे US for United States, UK for United Kingdom और पीके फॉर पाकिस्तान वगैरह।
इस वक्त आपको स्क्रीन पर कुछ मशहूर वेबसाइट्स के यूआरएल नजर आ रहे हैं। इनमें प्रोटोकॉल और वेब पेज के डोमेन नेम लेबल्ड हैं।
होम पेज। जब हम वेब ब्राउज़र को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमें जो वेब पेज नज़र आता है उसे होम पेज या स्टार्ट पेज कहते हैं।
होम पेज दरअसल किसी भी वेबसाइट का पहला पेज होता है। इसमें इस वेबसाइट को मजीद एक्सप्लोर करने के लिंक्स बने होते हैं।
आइए इस सेक्शन में हम होम पेज को देखना या तब्दील करना सीखते हैं। इसके लिए पहले हम ब्राउज़र को स्टार्ट करते हैं, जिसका तरीका हम पहले ही सीख चुके हैं।
आप देख रहे हैं कि हमें गूगल की वेबसाइट नजर आ रही है, यानी इस ब्राउजर का होम पेज गूगल को सेट किया गया है।
अब हम इस पेज को तब्दील करके होम पेज www.vu.edu.pk बनाना चाहते हैं। आइए इसका तरीका सीखते हैं।
सबसे पहले हम मेन्यू बार में से टूल्स मेन्यू को ओपन करते हैं। हमारे सामने ये लिस्ट ओपन हो गई है। हम इंटरनेट ऑप्शंस पर क्लिक करते हैं।
हमें ये डायलॉग बॉक्स नजर आ रहा है। यहाँ आपको जनरल टैब में होम पेज के नीचे तीन बटन्स नजर आ रहे हैं, यूज करंट, यूज डिफॉल्ट और use new tab.
Use current के बटन पर क्लिक करने से जो साइट खुली हो और आप देख रहे हो उस साइट का एड्रेस होम पेज के तौर पर सेट हो जाता है।
यूज डिफॉल्ट के बटन से जो डिफॉल्ट पेज हो सेट हो जाता है, यानी वो पेज होम पेज के तौर पर सेट हो जाता है।
और यूज़ न्यू टैब के बटन से होम पेज ब्लैंक पर सेट हो जाता है, यानी कि कोई साइट या web page as home page नहीं रहता।
इसी डायलॉग बॉक्स के होम पेज सेक्शन के एड्रेस बॉक्स में हम VU का URL टाइप करते हैं।
फिर ओके के बटन को क्लिक करते हैं, लेकिन आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कोई तब्दीली नहीं हुई है।
अब हम तब्दील किए हुए होम पेज को देखने के लिए पहले हम ब्राउज़र को क्लोज करते हैं, फिर उसके बाद दोबारा ब्राउज़र को ओपन करते हैं।
अब आप देख रहे हैं कि ब्राउज़र को दोबारा स्टार्ट करने से हमें गूगल की बजाय VU का वेब पेज नज़र आ रहा है, यानी अब गूगल की बजाय vu.edu.pk होम पेज बन गया है।
लीजिए, हमने होम पेज को तब्दील करने का तरीका सीख लिया है। आप इसी तरीके के मुताबिक जिस पेज को होम पेज बनाना चाहें बना सकते हैं। न्यू टैब,
बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम एक वेब पेज में काम कर रहे होते हैं और ये चाहते हैं कि इसे क्लोज़ किए बगैर किसी और वेब पेज को ओपन करें, यानी एक वक्त में एक से ज़्यादा पेजेस को ओपन करना चाहते हैं। जी जनाब, ब्राउज़र हमें ये फैसिलिटी भी फराहम करता है। इसके लिए न्यू टैब की ऑप्शन को इस्तेमाल किया जाता है। आइए इसको सीखते हैं।
इस वक्त आपको गूगल की वेबसाइट नज़र आ रही है। इसके साथ साथ हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी की वेबसाइट को भी ब्राउज करना चाहते हैं।
यानी एक वक्त में एक से ज़्यादा वेब पेजेस को ओपन करना चाहते हैं।
ऐसा करने के लिए हम गूगल की टैब के साथ इस छोटे से खाली हिस्से को, जिसे न्यू टैब कहते हैं, क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि ऐसा करने से एड्रेस बार खाली नज़र आ रहा है, यानी अभी इसमें किसी वेबसाइट का URL नहीं लिखा गया।
अब हम एड्रेस बार में वर्चुअल यूनिवर्सिटी का URL टाइप करते हैं और एंटर की को दबाते हैं।
आप देख रहे हैं कि हमने एक वक्त में एक से ज़्यादा वेबसाइट्स को ओपन कर लिया है।
स्टॉप रिफ्रेश बटन।
जब हम ब्राउज़र में मुख्तलिफ वेब पेजेस को देख रहे होते हैं तो बहुत सी ऐसी सिचुएशंस होती हैं जिनमें हम वेब पेजेस को ओपन होने से रोकना चाहते हैं। आइए इसे सीखते हैं। बाज़ औक़ात किसी वेब पेज को ओपन होने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। ऐसी सिचुएशन में हम इस वेब पेज को ओपन होने से रोकना या स्टॉप करना चाहते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि हमने गलती से किसी ऐसे लिंक पर क्लिक कर दिया हो जिस पर क्लिक नहीं करना था। ऐसी सिचुएशन में भी हम आगे प्रोसीड नहीं करना चाहते, बल्कि इसी पेज को रोकना या स्टॉप करना चाहते हैं।
या फिर जब कोई वेब पेज ओपन हो रहा होता है और इसके कंटेंट्स नज़र आना शुरू होते हैं तो हमें महसूस होता है कि हमें ये इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए।
जैसा कि इस वक्त आप देख रहे हैं कि इंटरनेट एक्सप्लोरर bbc.com के पेज को ओपन कर रहा है। हम इसको ओपन करने से रोकना चाहते हैं।
इसके लिए हम एड्रेस बार में बने क्रॉस के बटन, जिसको स्टॉप बटन कहते हैं, पर क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि ब्राउज़र वेब पेज को ओपन करने से रुक गया है और वही क्रॉस का निशान अब एक सर्कुलर एरो बन गया है। अब हम इसको रिफ्रेश बटन कहते हैं।
दरअसल ये एक ही बटन किसी भी वेबसाइट को स्टॉप करने और उसे रिफ्रेश करने का काम करता है।
रिफ्रेश करने से ये मुराद है कि अगर आपने एक वेब पेज को काफ़ी देर पहले ओपन किया है और आप चाहते हैं कि इस पेज में की गई तब्दीलियों को देखें या अगर एक पेज सही तरह लोड नहीं हुआ और आप उसको रीलोड करना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए आपको एड्रेस दोबारा टाइप न करना पड़े, तो आप ऐसा भी कर सकते हैं।
इसके लिए हम एड्रेस बार में मौजूद इस सर्कुलर एरो, जिसको रिफ्रेश बटन कहते हैं, पर क्लिक करते हैं। तो देखिए, ब्राउज़र ने उस रुके हुए पेज को दोबारा लोड करना शुरू कर दिया है।
जब हम किसी वेब पेज को रिफ्रेश करते हैं तो जो वेबसाइट ओपन होती है इसकी रिक्वेस्ट दोबारा सर्वर को भेजी जाती है और वो लेटेस्ट तब्दीलियों के साथ आपको नज़र आती है।
आइए इसको एक और मिसाल से सीखते हैं। इस वक्त आपको एक मेल पेज ओपन दिखाई दे रहा है। इसके इनबॉक्स में चार मैसेजेस पड़े हुए हैं।
हमने इसको काफ़ी देर पहले ओपन किया था। अब हम ये देखना चाहते हैं कि इनके इनबॉक्स में कोई तब्दीली तो नहीं हुई।
इसको देखने के लिए हम एड्रेस बार में बने रिफ्रेश के बटन को क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि इसके इनबॉक्स में अब चार की बजाय आठ मैसेजेस नज़र आ रहे हैं।
इस तरह से आप रिफ्रेश बटन को इस्तेमाल करके एक वेब पेज को लेटेस्ट तब्दीलियों के साथ देख सकते हैं।